दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि आप बिहार के किस ज़िले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ़ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक ज़रूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें।
आज की सबसे पहली खबर, बिहार में आज से बढ़ेगी और सख्ती, बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए डीएम को दिए गए आदेश। जी हाँ, कोरोना गाइडलाइन को लेकर राज्य भर में गुरुवार से सख्ती और बढ़ाई जाएगी। गाइडलाइन का सख्ती से अनुपालन हो रहा या नहीं, इसकी जांच को सभी जिलों में तीन दिनों का विशेष जांच अभियान चलाया जाएगा। आपदा प्रबंधन समूह की बैठक में मुख्य सचिव आमिर सुबहानी के निर्देश के बाद गृह विभाग ने सभी जिलों के डीएम, एसएसपी व एसपी को इस बाबत आदेश जारी कर दिया है। तीन दिनों तक चलने वाले विशेष अभियान में सड़कों, दुकानों, वाहनों, अस्पतालों, पुलिस लाइन एवं जेलों सहित अत्यधिक भीड़ भाड़ वाले स्थानों पर मास्क पहनने की जांच की जाएगी। मकर संक्रांति को लेकर घाटों व अन्य संभावित स्थानों पर भी विशेष सतर्कता बरतने को कहा गया है। इसके साथ ही प्रशासन के स्तर से जागरूकता का प्रसार भी किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, नए संक्रमण में देश के टॉप टेन राज्यों में बिहार। संक्रमण की रफ्तार बढ़ी तो सात दिनों में टॉप फाइव में होगा शामिल, संभल कर रही है। जी हाँ, संक्रमण के नए मामले में बिहार देश के टॉप टेन राज्यों में शामिल हो गया है। एक दिन में सबसे ज्यादा नए मामलों के साथ राज्य नौवें स्थान पर है। आठवें नंबर पर राजस्थान है, जबकि बिहार राजस्थान से मात्र एक सौ सतासी केस पीछे है। बिहार में संक्रमण की रफ्तार इसी तरह बढ़ती रही तो आने वाले सात दिनों में टॉप फाइव में शामिल हो जाएगा। पटना सहित राज्य के ग्यारह जिलों में जिस तरह से कोरोना का खतरा बढ़ रहा है, उसके हिसाब से राज्य के आंकड़े बढ़ जाएंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार में तीसरी लहर में पहली बार सात की मौत, 24 घंटे में रिकॉर्ड 6413 नए संक्रमित, पटना से 2014 केस। जी हाँ, बिहार में कोरोना के पिछले 24 घंटे में 6413 नए मामले सामने आए हैं। अब एक्टिव मामलों की संख्या कुल अट्ठाईस हजार छह सौ उनसठ हो गई है। बिहार की संक्रमण दर तीन दशमलव पचपन प्रतिशत हो गई है। पटना में 2014 नए मामले आए हैं, वहीं समस्तीपुर में 506 नए मामले आए हैं। आईजीआईएमएस में एक बासठ साल की महिला की मौत भी हुई है, वह गुलजार बाग के रहने वाली थी। इधर पटना मेडिकल कॉलेज में शहर के आठ डॉक्टर कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। इसमें पीएमसीएच के चार, आईजीआईएमएस के एक, राजेंद्र नगर के एक, प्रगति नगर के एक और बोरिंग रोड के एक डॉक्टर शामिल है। वहीं तीसरी लहर में पहली बार एक साथ सात संक्रमितों की मौत हुई है। स्वास्थ्य विभाग ने अस्पतालों में भर्ती मरीजों की मॉनिटरिंग बढ़ा दी है और मौत के आंकड़ों को रोकने के लिए प्रयास किया जा रहा है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में पटना सहित बिहार के 10 जिलों में तेजी से फैल रहा है कोरोना का संक्रमण। जी हाँ, बिहार की राजधानी पटना सहित सूबे के 10 जिलों में कोरोना का संक्रमण तेजी से फैल रहा है। कोरोना के बढ़ रहे संक्रमितों की संख्या को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग ने इन जिलों के जिलाधिकारियों और सिविल सर्जनों को विशेष सतर्कता के साथ कदम उठाने का निर्देश दिया है। आपको बता दें कि स्वास्थ्य विभाग द्वारा यह देखा गया है कि पटना जिले के अलावा जहानाबाद, जमुई, भागलपुर, सहरसा, बांका, मुजफ्फरपुर, मुंगेर, बेगूसराय, समस्तीपुर संक्रमण की दर अन्य जिलों की तुलना में अधिक तेज रफ्तार से बढ़ रही है। पटना जिले में संक्रमण दर बीस दशमलव पैंसठ प्रतिशत तक पहुंच गई है। इसी प्रकार दूसरे नंबर पर जहानाबाद जिला है, जहां की कोरोना संक्रमण दर सात दशमलव पचास प्रतिशत है। साथ ही राज्य के आठ ऐसे जिले हैं जहां पर संक्रमण दर पाँच सात के बीच है। राज्य के अट्ठाईस जिलों में संक्रमण दर जीरो दशमलव निन्यानवे प्रतिशत से तीन प्रतिशत के अंदर पाई गई है। अगली बड़ी खबर, देश में तीसरी लहर में पहली बार 24 घंटे में 2 लाख से ज्यादा नए मामले, 10 लाख के पार पहुंचे कुल एक्टिव केस। जी हां, देश में बुधवार को कोरोना वायरस के लिहाज से भयावह दिन रहा। तीसरी लहर में पहली बार 24 घंटे के दौरान 2 लाख से ज्यादा केस मिले हैं। रात 9 बजे तक दो लाख छब्बीस हजार छब्बीस नए कोरोना संक्रमित मिल चुके थे। इस दौरान छिहत्तर हजार चार सौ सतहत्तर लोग ठीक भी हुए हैं, लेकिन 355 लोगों की मौत भी हो गई है। एक्टिव केस यानी इलाज करा रहे मरीजों की संख्या में भी एक लाख उनचास हजार दो सौ चौबीस की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। पहली बार कुल एक्टिव केस 10 लाख के पार पहुंच गया है। फिलहाल दस दशमलव अंठानवे लाख कोरोना संक्रमितों का इलाज चल रहा है। अगली बड़ी खबर, रेलवे स्टेशन और एयरपोर्ट पर अब नहीं करानी पड़ेगी कोरोना जांच, बिहार में भी बदली व्यवस्था। जी हाँ, केंद्र सरकार के एक आदेश के बाद स्वास्थ्य विभाग ने कोविड टेस्ट की व्यवस्था में बड़े बदलाव किए हैं। नई व्यवस्था के तहत होम आइसोलेशन वाले मरीजों को सात दिन के बाद टेस्ट की दरकार नहीं है। इसके साथ ही अस्पतालों को निर्देश दिए गए हैं कि वे अस्पताल में किसी भी इलाज के लिए आने वाले मरीज का तब तक कोविड टेस्ट न करें जब तक कि उसमें कोरोना का कोई लक्षण न हो। साथ ही रेलवे स्टेशन और एयरपोर्ट पर अब यात्रियों को कोरोना टेस्ट कराने की जरूरत नहीं होगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में बदला मौसम का मिजाज, तीन दिनों तक आसमान में छाए रहेंगे बादल। जी हाँ, बिहार में मौसम का मिजाज बदल गया है। प्रदेश के कई इलाकों में आने वाले तीन दिनों तक आसमान में बादल छाए रहेंगे। वहीं कई जिलों में बूंदाबांदी के साथ बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। अगले तीन दिन तक बिहार समेत छत्तीसगढ़, झारखंड, ओडिशा, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, विदर्भ, तेलंगाना और तटीय आंध्र प्रदेश में बिजली और ओले गिरने के साथ साथ हल्की से मध्यम बारिश का अनुमान है। मौसम विभाग के मुताबिक ओडिशा और तेलंगाना में भी भारी बारिश हो सकती है। साथ ही बिहार के मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग के मुताबिक प्रदेश में अगले 48 घंटे तक मौसम खराब रहेगा। इसके साथ ही कई इलाकों में ओलावृष्टि के साथ बारिश की संभावना जताई गई है।
अगली बड़ी खबर, यूपी बिहार से झारखंड तक बारिश के साथ गिरे ओले, फसलों को भारी नुकसान। जी हाँ, पिछले 24 घंटे में पूर्वी यूपी से लेकर बिहार और झारखंड में मौसम का मिजाज अचानक बदल गया। कई झमाझम तो कई रिमझिम बारिश हुई। बारिश के साथ ओलावृष्टि भी हुई। ओलावृष्टि से किसानों की फसल को भारी नुकसान हुआ है। यूपी में गाजीपुर, आजमगढ़, मऊ और बलिया में बारिश हुई है। बिहार में पटना समेत लगभग सभी जिलों में बारिश हुई है। इसी तरह झारखंड के लगभग सभी इलाकों में जमकर बारिश हुई है। इस दौरान रांची, लातेहार, हजारीबाग, कोडरमा समेत कई इलाकों में ओले भी गिरे हैं। बारिश के साथ ओले गिरने से जहां ठंड में इजाफा हुआ है, वहीं फसलों को भी काफी नुकसान पहुंचा है। अगली बड़ी खबर, इस बार गणतंत्र दिवस समारोह में आम लोगों की नो एंट्री, गांधी मैदान में होगा आठ झांकियों का प्रदर्शन। जी हाँ, इस बार भी गांधी मैदान में होने वाले गणतंत्र दिवस का राजकीय समारोह कोविड प्रोटोकॉल के तहत आयोजित होगा। इसमें आम लोगों की एंट्री प्रतिबंधित रहेगी। समारोह के सफल और सुचारू आयोजन के लिए प्रमंडलीय आयुक्त कुमार रवि व आईजी पटना राकेश राठे, नौजिल के डीएम, एसएसपी व एसपी ट्रैफिक, एसपी सिटी सहित कई अधिकारियों के साथ मंगलवार को बैठक की और जरूरी दिशा निर्देश दिए गए। साथ ही कहा गया है कि गणतंत्र दिवस पर गांधी मैदान में आठ झांकियों की प्रस्तुति की जाएगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में फसल सहायता योजना का निबंधन शुरू, जानिए कब तक करना है निबंधन। जी हाँ, रबी के किसानों के लिए फसल सहायता योजना का निबंधन शुरू हो गया है। इसके लिए गेहूं के किसान 26 फरवरी तक अपना निबंधन करा सकेंगे। अलग अलग फसलों के लिए अलग अलग तारीख तय की गई है। आलू किसानों के लिए 31 जनवरी तक का समय है तो अरहर के किसान 28 मार्च तक निबंधन करा सकेंगे। वहीं सरसों के लिए निबंधन का समय समाप्त हो गया है। आपको बता दें कि राज्य सरकार ने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की जगह पर अपनी फसल सहायता योजना तीन साल पहले शुरू की थी। इस नई योजना में औसत से एक प्रतिशत भी कम उत्पादन हुआ तो किसानों को सरकार सहायता देती है। फसल की एक से बीस प्रतिशत तक क्षति हुई तो प्रति हेक्टर साढ़े सात हजार रुपये की सहायता किसानों को दी जाती है। वहीं क्षति अगर बीस प्रतिशत से अधिक हो गई तो सहायता अनुदान की राशि दस हजार रुपये प्रति हेक्टर की होती है। अगली बड़ी खबर, बिहार में अब पंद्रह मिनट में मिलेगी कोरोना टेस्ट रिपोर्ट, आरटीपीसीआर जांच को खर्च करने होंगे बस इतने रुपये। जी हाँ, खास लोगों को अब कोरोना की आशंका होने पर आरटीपीसीआर रिपोर्ट के लिए छह से दस घंटे का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। नेगेटिव होने पर चार मिनट और पॉजिटिव होने पर तेरह से पंद्रह मिनट में ही उन्हें जांच रिपोर्ट मिल जाएगी। इस मशीन से एक बार में एक ही नमूने की जांच की जा सकती है। इसकी एक किट की कीमत अठारह सौ रुपये है। ऐसे में काफ़ी महंगे होने के कारण इससे वीआईपी या किसी बहुत जरूरतमंद व्यक्ति ही जांच कर पाएंगे। राज्य स्वास्थ्य समिति के पास ऐसी पाँच मशीनें आ चुकी है और पाँच अन्य कुछ दिनों में आ जाएगी।
अगली बड़ी खबर, बिहार से नए शहरों के लिए चलेगी बसें, उत्तर प्रदेश के साथ झारखंड के इन शहरों की यात्रा होगी आसान। जी हाँ, परिवहन विभाग बिहार से उत्तर प्रदेश के गाजीपुर, भदोही, लखनऊ, गोरखपुर, वाराणसी, सारनाथ, नोएडा, देवरिया, रामनगर व बलिया के लिए विशेष बसों का परिचालन करेगा। इसकी तैयारी अंतिम चरण में है। साथ ही उड़ीसा व पश्चिम बंगाल के कई शहरों के लिए बस चलाए जाने की योजना है। इसके अलावा बिहार में प्राधिकार की ओर से पटना के अलावा आरा, बक्सर, सासाराम, भभुआ, डेहरी, बिहार शरीफ, जहानाबाद, गया, औरंगाबाद, नवादा, मुंगेर, सिवान, मुजफ्फरपुर, मोतिहारी, मधुबनी, रांची, देवघर, गुमला, टाटा, बोकारो, धनबाद, हजारीबाग के लिए परमिट निर्गत किया जाएगा। अधिकारियों का कहना है कि कोरोना संक्रमण जोर नहीं पकड़ता तो अगले माह से कई शहरों के लिए बसों का परिचालन शुरू हो जाता। अगली बड़ी खबर, मांझी ने दो सीटों पर ठोका दावा, एनडीए में तेज हुई दावेदारी। जी हाँ, बिहार में विधान परिषद चुनाव को लेकर एनडीए गठबंधन के अंदर दावेदारी तेज हो गई है। स्थानीय निकाय कोटे से विधान परिषद की 24 सीटों का चुनाव होना है और इसे लेकर हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा ने एनडीए के अंदर दो सीटों पर दावा ठोक दिया है। पूर्व मुख्यमंत्री जीतनराम मांझी ने गया और सीतामढ़ी दो सीटों पर हिंदुस्तान आवाम मोर्चा के उम्मीदवारों के लिए अपनी मांग रखी है। हम के राष्ट्रीय प्रवक्ता दानिश रिजवान ने जारी करते हुए कहा कि एनडीए के अंदर विधान परिषद चुनाव को लेकर सीट बंटवारे में हो रही देरी ठीक नहीं है और इस पर फैसला जल्द होना चाहिए। अगली बड़ी खबर, बिहार एमएलसी चुनाव में लोजपा ने अकेले चुनाव लड़ने का किया फैसला। जी हां, लोजपा ने एमएलसी चुनाव कुछ सीटों पर अकेले लड़ने का फैसला किया है। बिहार संसदीय बोर्ड और प्रदेश इकाई के सुझावों के मद्देनजर लोजपा केंद्रीय नेतृत्व ने यह फैसला लिया है। संभावित प्रत्याशियों की सूची बहुत जल्द ही जारी की जाएगी। और अंत की बड़ी खबर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज मुख्यमंत्रियों के साथ करेंगे बैठक, कोरोना पर जानेंगे राज्यों के हाल। जी हाँ, देश में कोरोना वायरस के बढ़ते मामले चिंता के विषय बने हुए हैं। महाराष्ट्र और दिल्ली समेत कई राज्यों में कोरोना वायरस के मामले में उछाल देखने को मिला है। इसी बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज यानी गुरुवार को सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बातचीत करेंगे। प्रधानमंत्री के मुख्यमंत्री के साथ बैठक शाम साढ़े चार बजे होगी। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में फिलहाल कोरोना को देखते हुए मैट्रिक और इंटर की परीक्षा का आयोजन कराना चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।